इधर Aurangzeb दक्षिण के मोर्चे पर मराठों तथा शिया मुसलमानों से लड़ने में व्यस्त था और उधर उत्तर भारत में मुगल सल्तनत के विरुद्ध विद्रोह काफ़ी प्रचंड होता जा रहा था। एक तरफ़ तो मारवाड़ और मेवाड़ के राजपूत तथा मध्य भारत के बुंदेले मुगलों से दुश्मनी निकालने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे थे तो दूसरी तरफ़ जाटों और सिखों को रोक सकने वाला कोई नहीं था। इस काल में जाट एवं सिख काफ़ी मुखर होकर मुगल सल्तनत को बर्बाद करने पर तुले हुए थे। यद्यपि आमेर के कछवाए और बूंदी के हाड़े अब भी Aurangzeb के साथ थे, किंतु वे भी बहुत टूटे हुए दिल से मोर्चों पर डटे हुए थे। दर्शकों को स्मरण होगा कि ईस्वी 1670 में इस्लाम स्वीकार करने से इनकार कर देने के कारण वीर Gokula जाट को Aurangzeb के हाथों जिस प्रकार की दर्दनाक और अपमानजनक मृत्यु प्राप्त हुई थी, वैसी ही दर्दनाक और अपमानजनक मृत्यु Aurangzeb ने उद्धव बैरागी तथा कई और लोगों को भी दी थी। इस कारण देश में चारों ओर मुगलों के विरुद्ध घनघोर वातावरण बना हुआ था। Gokula के दर्दनाक अंत से बुरी तरह आहत हुए जाट धीरे धीरे सिनसिनी गाँव के निवासी ब्रजराज जाट तथा उसके भाई भज्जा सिंह जाट के नेतृत्व में एकत्रित होने लगे। जाटों का मुख्य झगड़ा इस बात को लेकर था कि मुगल सेनाएँ राजस्व वसूली के नाम पर किसानों से लूटपाट न करें। ईस्वी सोलह में ब्रजराज मुगलों से युद्ध करते हुए वीर गति को प्राप्त हुआ। उसकी मृत्यु के कुछ समय बाद उसकी पत्नी के गर्भ से एक पुत्र ने जन्म लिया, जिसका नाम बदन सिंह रखा गया। आगे चलकर बदन सिंह भी जाटों का प्रमुख नेता बना। ब्रजराज का छोटा भाई भज्जा सिंह एक साधारण किसान था। यह परिवार सिनसिनी गाँव का रहने वाला था। भज्जा सिंह का पुत्र राजा राम भी अपने बाप दादों की तरह विद्रोही प्रवृत्ति का था। कहते हैं मऊ के थानेदार लाल बेग ने एक अहीर स्त्री का बलात् शील भंग किया था। जब यह बात राजा राम को ज्ञात हुई तो उसने लाल बेग की हत्या कर दी। उसकी इस वीरता से प्रसन्न होकर जाट उसके पीछे हो लिए और राजा राम निर्विवाद रूप से जाटों का नेता बन गया। शीघ्र ही राजा राम ने मिट्टी के परकोटों से घिरी पक्की गढ़ैयां अर्थात छोटे दुर्ग बनाने आरंभ कर दिए। जब राजा राम की स्थिति काफ़ी मज़बूत हो गई तो उसने आगरा सूबे पर आक्रमण करने शुरू कर दिए। इस पर Aurangzeb ने राजा राम को दिल्ली बुलवाया तथा उससे समझौता करके उसे Mathura की सरदारी और 575 गाँवों की जागीर प्रदान कर दी।
राजाराम ने अपनी जागीर अपने भाई बंधुओं में बंदूकची सवार की नियमित शर्त पर वितरित कर दी तथा इस प्रकार अपनी नियमित सेना खड़ी कर ली। औरंगजेब ने सोचा था कि जागीर प्राप्त करके राजा राम मुगलों के साथ हो जाएगा तथा जाटों को नियंत्रण में रखेगा, किंतु राजा राम ने मुगलों की बिल्कुल भी परवाह नहीं की। उसने आगरा Mathura के क्षेत्र में सरकारी खजानों, व्यापारियों तथा सैनिक चौकियों को लूटना जारी रखा। मुगलिया रिकॉर्ड के अनुसार चारों ओर लुटेरे ही लुटेरे दिखाई देने लगे, जिनके कारण आगरा और दिल्ली के बीच सरकारी माल तथा व्यापारियों का निकलना दुष्कर हो गया। इस लूटपाट से जाटों की गढ़ियां माल से भरने लगी। इस पर औरंगजेब ने शफी खां को आगरा का सूबेदार बनाकर जाटों का दमन करने के लिए भेजा। जब शफी खां ने जाटों को तंग करना शुरू किया तो राजा राम ने आगरा के दुर्ग पर चढ़ाई कर दी। शफी खां डरकर किले में बंद हो गया। राजा राम और उसके साथियों ने जी भरकर आगरा परगने को लूटा। शफी खां की विफलता के बाद औरंगजेब ने कोकलतास जफर जंग को आगरा भेजा, किंतु वह भी राजा राम को दबाने में असफल रहा। ईसवी सोलह में औरंगजेब ने अपने पोते बेदार बख्त को विशाल सेना देकर जाटों के विरुद्ध कार्रवाई करने भेजा। बेदार बख्त के आगरा पहुंचने से पहले ही मार्च सोलह के अंतिम सप्ताह में राजा राम ने रात्रि के समय सिकन्दरा स्थित औरंगजेब के परबाबा शहंशाह अकबर के मकबरे को घेर लिया। उसने शहंशाह अकबर की कब्र खुदवाकर उसकी हड्डियां आग में झोंक दी तथा मकबरे की छत पर लगे सोने चांदी के पतरों को उखाड़ लिया। जाटों ने अकबर के मकबरे के मुख्य द्वार पर लगे कांसे के किवाड़ को भी तोड़ डाला। वहां से चलकर उन्होंने मुगलों के अधीन कई गांवों को लूटा। खुर्जा परगना भी उनके द्वारा बुरी तरह से लूटा गया। पलवल का थानेदार जाटों द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया। जब शहजादा बेदार बख्त जाटों के विरुद्ध अप्रभावी सिद्ध हुआ तो औरंगजेब ने आमेर नरेश बिशन सिंह को जाटों के विरुद्ध भेजा। महाराजा बिशन सिंह तथा राजा राम की सेनाओं में आमने सामने युद्ध हुआ, जिसमें वीर राजा राम वीर गति को प्राप्त हुआ। महाराजा बिशन सिंह ने उसका सिर काटकर औरंगजेब को भेज दिया। राजा राम का प्रबल सहायक राम चेहर भी इस युद्ध में पकड़ा गया। उसका सिर काटकर आगरा के किले के सामने लटका दिया गया। राजा राम के कटे हुए सिर को देखकर औरंगजेब ने बड़ा उत्सव मनाया। वीर राजा राम की मृत्यु से भी औरंगजेब संतुष्ट नहीं हो सका। उसने राजा बिशन सिंह को निर्देश दिए कि वह अपना काम जारी रखे तथा संपूर्ण जाट जाति को ही समाप्त कर दे। महाराजा बिशन सिंह जाटों का जन्मजात शत्रु था, क्योंकि जाट उसके आमेर राज्य में लूटपाट किया करते थे। उसने जाटों के विरुद्ध भयानक अभियान चलाया, जिसमें बहुत बड़ी संख्या में जाट मारे गए। अगली कड़ी में देखिए, Shambhaji ने बड़ी घृणा से औरंगजेब के मुंह पर थूक दिया।